है। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 18 तक का हल किया था। आज हम जो है क्वेश्चन नंबर 19 को हल करेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 को हल करने से पहले हमको समझना है कि ये क्वेश्चन किस प्रकार का है। तो क्वेश्चन में ऊपर में कंडीशन दिया हुआ यहाँ पर देखिए, अघोषित संपत्ति एवं दायित्व। अघोषित संपत्ति एवं दायित्व के लिए क्या नियम है, इसको पहले आपको जा करके देखना पड़ेगा। फिर उसके पश्चात जो है आप जो इस क्वेश्चन को बनाएंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो सबसे पहले हमको जो इस नियम को जानना पड़ेगा कि अघोषित संपत्ति एवं दायित्व के क्वेश्चन किस प्रकार से बनेंगे। तो यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि फर्म के पास कुछ संपत्तियाँ एवं दायित्व मौजूद हो पर उनका लेखा पुस्तकों में नहीं हो नहीं हो तो ऐसी परिस्थितियों में इन संपत्तियों एवं दायित्वों को वसूली खाते में हस्तांतरित नहीं करते। ठीक है, ऐसी स्थिति में क्या होता है, जब अघोषित संपत्ति या दायित्व है तो उस संपत्ति को जो है हम या दायित्व को वसूली खाते में हस्तांतरित नहीं करेंगे, क्योंकि इनके खाते पुस्तक में नहीं है, इनके खाते पुस्तक में नहीं है, इसलिए जो भी संपत्ति और दायित्व हैं अघोषित हैं उनको हम वसूली खाते में नहीं लिखेंगे। ये अतिरिक्त सूचना के रूप में समायोजन में दिए होते हैं। अतिरिक्त सूचना के रूप में समायोजन में जैसे प्रश्न हम देखते हैं उसमें क्या होता है, समायोजन में इस प्रकार से दिया होता है, इस प्रकार से जैसे यहाँ पर समायोजन में दिया है ऐसे ही समायोजन में दिया रहता है, बोल रहा है। ठीक, उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है कि इस कारण समापन के समय केवल संपत्ति से प्राप्त राशि और दायित्वों के भुगतान का लेखा वसूली खाता के माध्यम से किया जाता है। अब इसकी पंजी पुष्टि कैसे की जाती है उसका यहाँ पे विस्तृत विवरण विवरण जो है दिया हुआ है। अघोषित संपत्ति के संबंध में अघोषित जो संपत्ति है तो उसको अगर हम बेचेंगे तो उससे जो प्राप्त होगा उसको लिखेंगे हम रोकड़ खाता या बैंक खाता विकलन वसूली खाता से, कैश या bank account debit to realisation account. ठीक है, अघोषित संपत्ति का विक्रय करने पर सोल्ड टू अनरिकॉर्डेड एसेट्स। अब देखिए ये तो हम क्या किए संपत्ति को विक्रय से, अब संपत्ति जो है क्या हो रहा है अघोषित दायित्व के संबंध में। अब अगर कोई दायित्व है तो दायित्व का हमको भुगतान करना पड़ेगा, तो वसूली खाता विकलन रोकड़ या बैंक खाता से। जबकि संपत्ति अगर कर, हम विक्रय कर रहे हैं तो उससे जो राशि प्राप्त होगी उसको लिखेंगे रोकड़ या बैंक खाता विकलन वसूली खाता से। तीसरा पॉइंट को देखना है आपको, अघोषित संपत्ति को साझेदार द्वारा लेने पर। साझेदार अगर लेता है तो हम उस साझेदार का पूंजी खाता विकलन कर देंगे वसूली खाता से। तो साझेदार का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से, अघोषित संपत्ति को साझेदार द्वारा लेने पर। ठीक, उसके बाद अघोषित दायित्व का भुगतान साझेदार द्वारा करने पर। कई बार क्या होता है कि साझेदार किसी दायित्व का भुगतान के लिए सहमत हो जाते हैं, जैसे कि पिछले वीडियो में आपने देखा है, तो वहाँ पर हो जाएगा वसूली खाता विकलन साझेदार के पूंजी खाता से। सेम जो है कंडीशन यहाँ पर भी है, सेम पूंजी प्रविष्टि यहाँ पर है, जैसे हमने पहले जो है जितने भी अभी करते आए, केवल ये है कि हमको संपत्ति और दायित्वों को वसूली खाते में नहीं लिखना है। अनरिकॉर्डेड जो भी एसेट्स हैं या लाइबिलिटीज हैं, अनरिकॉर्डेड संपत्ति या दायित्व जो भी हैं उनको हमको वसूली खाते के अंतर्गत नहीं लिखना है। क्लियर हो गया, ये सब हैं। तो इस प्रकार से जो है अघोषित संपत्ति साझेदार द्वारा लेने पर साझेदार का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से, दायित्व का भुगतान करने पर हम वसूली खाता विकलन साझेदार के पूंजी खाता से, इस प्रकार से जो है हमको लेखा करना है। क्लियर हो गया। चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि मीना, शिल्पा, मीना और नंदा ने 31 मार्च 2006 को फर्म के विघटन का निर्णय लिया। इनका लाभ विभाजन अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक है और इनका, उनका जो है चिट्ठा इस प्रकार है। कैसा है तो यहाँ पर स्पष्ट है कि 31 मार्च 2006 को शिल्पा, मीना और नंदा का चिट्ठा, तो ये चिट्ठा दिखा रहा है। पूंजी शिल्पा का अस्सी हज़ार, मीना का चालीस हज़ार, बैंक में ऋण है, बैंक का ऋण है बीस हज़ार रुपये, लेनदार है सैंतीस हज़ार रुपये। संदिग्ध ऋण के लिए प्रावधान बारह सौ रुपये, सामान्य संचय बारह हज़ार, ठीक है। इस सामान्य संचय को हमको क्या करना रहता है, साझेदार का जब पूंजी खाता बनाएंगे तो उसको बांटना रहता है, ठीक है। हाँ, उसके बाद देखिए भूमि, भूमि इक्यासी हज़ार का, स्टॉक छप्पन हज़ार सात सौ साठ रुपये का, देनदार अट्ठारह हज़ार छः सौ रुपये का, नंदा की पूंजी तेईस हज़ार रुपये, रोकड़ दस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। अब यहाँ पर अतिरिक्त प्रश्न के रूप में यहाँ पे दिया हुआ है, शिल्पा ने एक इकचालीस हज़ार छः सौ साठ रुपये मूल्य का स्टॉक पैंतीस हज़ार रुपये में लिया। कितने में लिया? इकचालीस हज़ार छः सौ साठ रुपये का मूल्य का स्टॉक पैंतीस हज़ार में लिया और बैंक ऋण का भुगतान करने को सहमत हुई। मतलब इन्होंने दायित्व का भुगतान करने का जो है क्या किया, जो है जिम्मेदारी ली, मतलब मैंने, मैं जो है भुगतान कर दूंगी करके किसने ली, शिल्पा ने, ठीक है। तो बैंक ऋण का भुगतान करने को सहमत हुई, ठीक। दूसरा, शिल्पा ने इकचालीस हज़ार छः सौ रुपये, छः सौ साठ रुपये मूल्य का स्टॉक पैंतीस हज़ार रुपये में लिया। शेष स्टॉक का विक्रय, शेष स्टॉक का विक्रय चौदह हज़ार रुपये में किया गया और दस हज़ार रुपये के देनदारों से आठ हज़ार रुपये वसूल हुई। देखो यहाँ पर शेष स्टॉक का विक्रय कितने में किए, चौदह हज़ार रुपये में किया गया और जो दस हज़ार रुपये के देनदार हैं उनसे जो है आठ हज़ार रुपये वसूली हुई। भूमि का विक्रय एक लाख दस हज़ार में किया। शेष देनदारों से पुस्तक मूल्य की पचास प्रतिशत वसूली हुई। वसूली की लागत राशि बारह हज़ार रुपये है। छः हज़ार रुपये जो है मूल्य की एक टंकण मशीन पुस्तकों में गैर अभिलेखित है, गैर अभिलेखित है मतलब अनरिकॉर्डेड है, ठीक है, को एक लेनदार ने इसी मूल्य पर ले लिया। वसूली खाता तैयार करें। अब हमको जो है वसूली खाता तैयार करना है, तो आप ध्यान से देखते जाइए।
वही काम करेंगे जैसे पहले करते हैं वसूली खाता। तो जो भी अनरिकॉर्डेड संपत्ति है उसको हमको जो है वसूली खाते में नहीं लिखना है, ठीक है। या अनरिकॉर्डेड जो दायित्व है उसको हम वसूली खाता में नहीं लिखेंगे, बाकी सभी को हमको वसूली खाता में लिखना है, ठीक। तो विविध संपत्ति खाता से भूमि, स्टॉक, देनदार, क्योंकि ये सब जो है इसमें लिखा हुआ है तो जो लिखा है उसको लिखेंगे, जो नहीं लिखा है करके यहाँ पर जैसे लिखा है गैर अभिलिखित मतलब नहीं लिखा गया है किसको छः हज़ार मूल्य के एक टंकण मशीन को, तो उसको हमको नहीं लिखना है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए भूमि, स्टॉक, देनदार, नंदा की पूंजी और रोकड़, तो रोकड़ को छोड़ देंगे, ठीक है, रोकड़ को छोड़ेंगे और जो है यहाँ पर नंदा की पूंजी को छोड़ दिए। अब उसके बाद भूमि, स्टॉक, देनदार हमने लिख दिया, विविध संपत्ति खाता से भूमि, स्टॉक, देनदार, इन सबको जोड़ दिए तो हो गया एक लाख छप्पन हज़ार तीन सौ साठ रुपये। उसी प्रकार विविध दायित्व खाता से करके लिख देंगे बैंक ऋण, लेनदार, संदिग्ध ऋण के लिए प्रावधान बारह सौ रुपये। कहाँ से आया? तो ये है देखिए यहाँ पर बैंक ऋण, लेनदार, संदिग्ध ऋण के लिए प्रावधान, ये जो है पूंजी है शिल्पा और मीना का, तो इसको नहीं लिखेंगे क्योंकि पूंजी को हम वसूली खाते के अंतर्गत हस्तांतरित नहीं करते, केवल संपत्ति और दायित्व को वसूली खाते के अंतर्गत हस्तांतरित करते हैं। ये सामान्य संचय को हम बताए थे कि इसको साझेदारों के जब पूंजी खाता बनाएंगे उस समय इसका बंटवारा उनके इस लाभ विभाजन अनुपात के आधार पर करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ें। अब यहाँ पर इन दोनों को संपत्ति और दायित्व को तो डाल दिए, उसके पश्चात यहाँ पर देखिए शिल्पा के पूंजी खाता से बैंक ऋण, बैंक ऋण का अब क्या होता है कि दायित्वों का भुगतान इधर करते हैं और जो संपत्तियों के विक्रय से जो राशि प्राप्त होती है उसको इधर लिखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कि शिल्पा के ने जो है ऋण का भुगतान किया तो वसूली खाता विकलन शिल्पा के पूंजी खाता से होगा, पूंजी प्रविष्टि वही होता है। ये देखिए यहाँ पर अघोषित दायित्व का भुगतान करने पर साझेदार द्वारा तो वसूली खाता विकलन साझेदार के पूंजी खाते से, ये जो है वसूली खाते के विपरीत पक्ष में समाकलन में है तो इसको विकलन में लिख देंगे वसूली खाते के। तो यहाँ पर विकलन में हमने लिख दिया शिल्पा के पूंजी खाता से बैंक ऋण का भुगतान बीस हजार रुपये, ठीक है। और शिल्पा ने एक काम और किया है कि स्टॉक को लिया है कितने का, इकचालीस हजार छः सौ साठ रुपये की, यहाँ पे लिखा है इकचालीस हज़ार छः सौ साठ रुपये मूल्य का स्टॉक पैंतीस हज़ार में लिया, तो हम लिख देंगे यहाँ पे शिल्पा के पूंजी खाते को, शिल्पा के पूंजी खाते को। ये कहाँ कैसे होगा, तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि अघोषित संपत्ति को साझेदार द्वारा लेने पर, ठीक है। तो स्टॉक क्या है, एक संपत्ति है, ठीक है, लेकिन ये यहाँ पर एक चीज़ को आप ध्यान मत दीजिएगा, अभी अघोषित को नहीं, अभी जो है वो घोषित संपत्ति है उसका भी पूंजी प्रविष्टि सेम होता है और अघोषित का भी पूंजी प्रविष्टि सेम होता है, ठीक। जैसे यहाँ पर आपको बताता हूँ, ये देखिए वसूली खाता विकलन साझेदारों पूंजी खाते से जो हमने पढ़ा था, और यहाँ पर लिखा है कि संपत्ति को किसी साझेदार द्वारा लेने पर तो साझेदार का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से सेम है, जैसे नीचे है वैसा यहाँ पर भी अघोषित वाले में और संपत्तियों की वसूली वाले में। केवल इतना है कि संपत्ति में जो है अनरिकॉर्डेड जो है संपत्ति और अनरिकॉर्डेड दायित्व को बस नहीं लिखना है वसूली खाता में। क्लियर? तो साझेदार का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से, तो साझेदार के पूंजी खाता को करके लिख देंगे। ये देखिए साझेदार के पूंजी खाता को, तो कौन साझेदार है? शिल्पा, तो शिल्पा पूंजी खाता को स्टॉक लेने पर पैंतीस हज़ार हो गया। और एक ब्याह किया हमने, कौन सा ब्याह किया? बारह सौ रुपये का। यहाँ पर जब प्रश्न में जब पढ़ते जाएंगे तो लिखा हुआ है क्या, वसूल की गई लागत राशि बारह बारह हज़ार रुपये है। वसूल की गई लागत की राशि कितना? बारह हज़ार रुपये है। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? बारह हज़ार। यहाँ पे एक शून्य क्या हो गया? छूट गया है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ को आप सुधार लीजिएगा, यहाँ पर बारह हज़ार नहीं है, यहाँ पर क्या है? बारह सौ रुपये है। क्लियर? यहाँ पर क्या है? बारह सौ रुपये। ये जो है एक शून्य ज़्यादा हो गया प्रश्न में, ठीक है, उसको सुधार लीजिएगा, बारह सौ रुपये है, ठीक। तो ये बारह सौ रुपये के हिसाब से आएगा तो फिर आंसर जो है सही आएगा इसका। क्लियर है? तो यहाँ पर जो है क्या हो गया, बैंक या रोकड़ खाता वसूली व्यय को हमने भुगतान किया बारह सौ रुपये को, तो लिख दिया। क्लियर? अब देखिए अब क्या हो रहा है, बैंक या रोकड़ खाता से करके लेनदार, या तो आप बैंक खाता से लिख सकते हैं या रोकड़ खाता से, मैंने दोनों को करके आपको बताया है जानबूझ करके कि आपको इन दोनों में से किसी को भी आप ले करके बना सकते हैं। अधिकतर केस में आप बैंक खाता से करके भी कर सकते हैं या आपको मर्जी हो तो रोकड़ खाता से करके लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर क्या होता है, बैंक या रोकड़ खाता से करके हम लिख दिया, लेनदार का भुगतान किया तो सैंतीस हज़ार में माइनस छः हज़ार, सैंतीस हज़ार में माइनस छः हज़ार, इसको हमने माइनस क्यों किया सैंतीस हज़ार में छः हज़ार, तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है कि छः हज़ार रुपये मूल्य की एक टंकण मशीन पुस्तकों में गैर अभिलेखित है को एक लेनदार ने इसी मूल्य पर ले लिया। लेनदार ने क्या किया, उसी मूल्य पर ले लिया। तो लेनदार ने लिया तो लेनदार का राशि कितना था, तो लेनदार का राशि था सैंतीस हज़ार, ठीक है। सैंतीस हज़ार में से अब तो सैंतीस हज़ार लेनदार को पेमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि मशीन उसने जो है एक मशीन भी लिया है जो कि क्या है, गैर अभिलेखित है, लेकिन लिया तो है ना उसने मशीन, अपने पैसे के बदले में क्या लिया है, मशीन भी लिया है। तो लेनदार को देना था हमको सैंतीस हज़ार, लेकिन उसने हमारे फर्म से जो है छः हज़ार रुपये का मशीन लेकर के गया। तो इस मशीन का जो मूल्य है छः हज़ार को, उसको माइनस कर देंगे सैंतीस हज़ार में। तो सैंतीस हज़ार में मशीन का मूल्य को हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया। तो सैंतीस हज़ार माइनस छः हज़ार मतलब कि उसको कितना पेमेंट करेंगे लेनदार को, इकतीस हज़ार रुपये का भुगतान करेंगे। क्लियर हो गया।
अब देखिए इस पक्ष को देखिए, समाकलन पक्ष में, समाकलन पक्ष में क्या लिखेंगे, रोकड़ खाता को। ये क्या है, तो ये जो हम संपत्ति विक्रय की, इन संपत्ति को हम डाले थे वसूली खाता में, अब इनको बेचेंगे तो जो रोकड़ प्राप्त होगा उसको लिख देते हैं रोकड़ खाता को करके। क्या क्या का, स्टॉक का, भूमि का, देनदार का। तो स्टॉक, देनदार, भूमि। तो स्टॉक में चौदह हज़ार का मिला, देनदार में बारह हज़ार तीन सौ रुपये का, और भूमि में कितना है, एक लाख दस हज़ार रुपये का। ठीक है, यहाँ पर से मिलेगा वो, प्रश्न में लिखा होगा। यहाँ पर देखिए शेष स्टॉक का विक्रय चौदह हज़ार रुपये में किया गया, तो यहाँ पर स्टॉक में हमारा क्या हो जाएगा, चौदह हज़ार। ठीक है, क्योंकि जो बचा था उसको और बाकी को तो शिल्पा ने ले लिया था, तो शिल्पा ने लिया था उसको छोड़ करके शेष जो स्टॉक था उससे जो राशि मिला वो चौदह हज़ार रुपये। ठीक है, देनदार बारह हज़ार तीन सौ रुपये, आठ हज़ार और तिरालीस सौ। तो देनदार कहाँ पर है देखिए, देनदार कितना का है, तो देनदार जो है अठारह हज़ार छः सौ का है, अठारह हज़ार छः सौ का। यहाँ पर क्या लिखा है कि यहाँ पर लिखा है कि स्टॉक चौदह हज़ार में किया और दस हज़ार रुपये के देनदारों से जो है आठ हज़ार रुपये वसूली हुई। दस हज़ार देना था एक देनदार को, लेकिन दिया कितना, आठ हज़ार। ठीक, समझ में आ गया। और उसके बाद लिखा है कि भूमि का विक्रय जो है एक लाख दस हज़ार में किया गया, शेष देनदारों से पुस्तक मूल्य की फिफ्टी परसेंट वसूल हुई। देखिए यहाँ पर आपको समझना है देनदार कितने के थे, इसको देखिए पहले आप। देनदार हमारे पास थे अट्ठारह हज़ार छः सौ रुपये के। कितने के थे, अट्ठारह हज़ार छः सौ रुपये के। इस अट्ठारह हज़ार छः सौ में से दस हज़ार रुपये का जो देनदार है उसने आठ हज़ार दिया, मतलब दस हज़ार के बदले में आठ हज़ार। ठीक है, अब दो हज़ार उसका हानि हो गया समझिए। ठीक, तो दस हज़ार के बदले में कितना दिया, आठ हज़ार दिया। तो क्या होगा यहाँ पर, तो इस अठारह हज़ार छः सौ में से दस हज़ार को माइनस कर दो, भले उसकी राशि कितने भी मिले हो, तो हमको आठ हज़ार मिले हैं तो अठारह हज़ार में से दस हज़ार माइनस कर दिए, अब बचा कितना, आठ हज़ार छः सौ। इस आठ हज़ार छः सौ में का फिफ्टी परसेंट, आठ हज़ार छः सौ का फिफ्टी परसेंट आपको निकालना है, तो ये इसका आठ हज़ार छः सौ फिफ्टी परसेंट होगा तिरालीस सौ, चार हज़ार तीन सौ रुपये। तो चार हज़ार तीन सौ रुपये जो है शेष जो देनदार थे आठ हज़ार छः सौ का, उसमें का फिफ्टी परसेंट, आठ हज़ार छः सौ फिफ्टी परसेंट चार हज़ार तीन सौ रुपये होगा, तो वो मिला। ठीक, तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया है, हमने उसी चीज़ को लिखा कि आठ हज़ार रुपये जो है दस हज़ार के बदले मिला। अब जो छियासी सौ रुपये लेना था उस छियासी सौ रुपये का फिफ्टी परसेंट मतलब आधा मिला, तो यहाँ पर तिरालीस सौ रुपये लिख दिए। तो अस्सी हज़ार, सॉरी आठ हज़ार और चार हज़ार तीन सौ, ये दोनों मिलाए तो बारह हज़ार तीन सौ हो गया, ठीक है। भूमि का जैसा लिखा है वैसा हमने लिख दिया। इन तीनों को योग कर लिया एक लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ। अब इधर के पक्ष को हम जोड़े तो इस पक्ष का योग जो है दो लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ, जबकि इधर को जोड़े तो बीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये कम आ रहा है। तो इस बीस हज़ार नौ सौ चालीस जो इधर का शेष है, क्रेडिट पक्ष का शेष, उसको इधर लिखेंगे। अब इस अंतर की राशि दो हज़ार नौ सौ, बीस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये को हमको बांटना है। और यही ये इस क्रेडिट पक्ष में अगर का शेष आता है, मतलब क्रेडिट पक्ष का योग ज़्यादा आता है, उस, उस योग को हम इधर लिखते हैं, मतलब उसके शेष को इधर लिखते हैं घटाने के बाद, क्योंकि इधर इस पक्ष के इन सबको योग लगाएंगे और इधर इन सबको योग लगाए तो ये दो लाख उनतीस हज़ार, अब इधर का योग लगा लीजिएगा, जितना आएगा उसको दो लाख उनतीस हज़ार से माइनस करेंगे दो लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ से, तो जो अंतर की राशि आई उसको हमने इधर शेष ले जाया गया करके जो प्रश्न हम खाता बही के बनाते हैं उसमें लिखते थे, पिछले साल ग्यारहवीं में पढ़े होंगे तो उसमें लिखते थे शेष ले जाया करके। यहाँ पर शेष ले जाया करके ना लिख करके हम क्या करते हैं, वही चीज़ को हम लाभ के रूप में, अगर इधर क्रेडिट शेष है तो लाभ के रूप में, डेबिट शेष होगा तो हानि के रूप में साझेदारों के पूंजी खाते में अंतरित कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्रेडिट शेष हो रहा है इसलिए लाभ हुआ। अब इस लाभ को हम साझेदारों के पूंजी खाते में क्या करेंगे, अंतरित करेंगे। तो हम लिख देते हैं साझेदारों के पूंजी खाता से। अब तीन साझेदार हैं, शिल्पा, मीना और नंदा, इन तीनों को किस अनुपात में बांटेंगे इस बीस हज़ार नौ सौ चालीस को, तो यहाँ पर प्रश्न में जो दिया हुआ है उसी अनुपात में बांट देंगे, तीन अनुपात दो अनुपात एक। तो हमने जो है इसको तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांट दिया है, ठीक है। इसको तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में हमने बांट दिया, क्लियर। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, साझेदारों का पूंजी खाता तैयार करेंगे। तो शेष लाया गया, ये कहाँ से आया, तो शिल्पा और मीना का पूंजी दिया हुआ है अस्सी हज़ार और चालीस हज़ार, प्रश्न में दिया हुआ है। देखिए शिल्पा और मीना का पूंजी जो है प्रश्न में दिया हुआ है, यहाँ पर शिल्पा और मीना की पूंजी यहाँ पे दी है, ठीक है। एक और साझेदार है, उसके पूंजी के बारे में कहीं पर उल्लेख नहीं है, नंदा, नंदा का जो है, नंदा ने पूंजी नहीं लगाया होगा इसलिए जो है यहाँ पर उल्लेख नहीं है। तो अस्सी हज़ार और चालीस हज़ार ये दो ठो है, तो हमने यहाँ पर लिख दिया क्या, अस्सी हज़ार चालीस, नंदा का ब्लैंक है, क्लियर। अब संचय कोष लेखा, संचय कोष लेखा यहाँ पर है, इस संचय कोष लेखा को हम क्या करेंगे, बांटेंगे। इस बारह हज़ार रुपये को बांटना है, किस अनुपात में बांटेंगे, तो ये इसी तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटेंगे। तो हमने यहाँ पे तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांट दिया, ठीक है। फिर उसके बाद तीन अनुपात दो अनुपात एक निकाल लीजिएगा, जैसे तीन एक अनुपात कौन पा रहा है दो, तो उसका दो अनुपात हो गया चार, और उसका तीन अनुपात हो गया छः, ठीक है। इसको आप निकालेगा लीजिएगा कि छः चार दस दो बारह, बारह हज़ार गुणित तीन बटे तीन दो पाँच एक छः, तीन बटे छः, बारह हज़ार गुणित दो बटे छः, बारह हज़ार गुणित एक बटे छः, इस प्रकार से करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद वसूली खाता को, वसूली खाता को बीस हज़ार रुपये बैंक लोन का भुगतान किसने किया? शिल्पा ने। तो जितना भी भुगतान हो इस तरफ आएगा तो वसूली खाता को करके बीस हज़ार, क्योंकि शिल्पा ने जिम्मेदारी ली थी कि बैंक का जो लोन है उसको मैं भुगतान कर दूंगी करके, इसलिए वसूली खाता को, वसूली खाता को करके लिख दिए यहाँ पर दस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये और छः हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये और तीन हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। ये कहाँ पर से आया? तो ये देखिए जो लाभ है उसको हमने लिखा है दस शिल्पा का दस हज़ार चार सौ सत्तर, छः हज़ार नौ सौ अस्सी, तीन हज़ार चार सौ नब्बे। ये हो गया, हमने लाभ को लिख दिया वसूली खाते को करके। अब रोकड़ खाते को अंतिम भुगतान, अंतिम भुगतान मतलब बैलेंस करेंगे, ठीक। तो इतने, इतने को आपको बस याद रखना, इतना हो गया इधर का। इसके पश्चात जो हम इधर लिखेंगे तो शेष लाया गया तेईस हज़ार, शेष लाया गया तेईस हज़ार कौन से पक्ष में आ रहा है? ये नंदा का है, नंदा का तेईस हज़ार डेबिट पक्ष का, जो कि एक प्रकार का ऋण को दिखा रहा है, उसकी पूंजी को नहीं। ऋण देखिए नंदा की पूंजी मतलब ये सब परिसंपत्तियां में दिखा रहा है, ये कितना है आपका तेईस हज़ार रुपये, तेईस हज़ार रुपये समझिए इसको लेना है। तो यहाँ पर नंदा की पूंजी कितना दिखा रहा है, तेईस हज़ार रुपये हमने लिख दिया, क्योंकि संपत्ति पक्ष में है तो उसको हमको जो है इधर डेबिट पक्ष में लिखेंगे। क्लियर। वसूली खाता से, वसूली खाता से स्टॉक, तो वसूली खाता से स्टॉक में कितना लिखेंगे, पैंतीस हज़ार, क्योंकि शिल्पा ने इकचालीस हज़ार छः सौ साठ रुपये का जो स्टॉक था उसको पैंतीस हज़ार में लिया, तो इसलिए इसको पैंतीस हज़ार रुपये करके लिख दिया। और मीना ने ना नंदा ने किसी ने और स्टॉक नहीं लिया तो उसके में ब्लैंक रहेगा। उसके बाद रोकड़ खाता से, रोकड़ खाता से क्या करेंगे हम, भुगतान करेंगे इक्यासी हज़ार चार सौ सत्तर और पचास हज़ार नौ सौ अस्सी। ये कहाँ से आया, तो यहाँ पर देखिए ये जो राशि है ये जो है हम क्या किए कि हमने क्या किया, इसको अभी छोड़िए, आपको ध्यान इसको नहीं देना, ये क्या बैलेंसिंग फिगर के लिए है, और इसको छोड़िए, है ना। हमारा जो काम था इतने में समाप्त हो गया, इन दोनों में समाप्त हो गया, इधर और कुछ भी नहीं था। तो हम अब इसका क्या करेंगे, योग लगाएंगे। तो इधर का योग हो रहा है एक लाख सोलह हज़ार चार सौ सत्तर, इधर का योग होगा कितना पचास हज़ार नौ सौ अस्सी, और इस, इस पक्ष का योग लगाएंगे तो ये जो है हमको इस, इस, इसको राशि को नहीं लेना है, इन दोनों का योग लगाएं तो जो भी हुआ ठीक है। और इधर का योग लगाए तो इधर जो है तेईस हज़ार हो रहा है, जबकि इधर ये पैंतीस हज़ार बस है, इसको भी ध्यान मत दीजिए कि ये नहीं है, समझिए, है ना। तो हम क्या करते हैं, जिधर का योग ज़्यादा रहता है और जिधर कम रहता है उधर शेष ले जाएगा करके करते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पर हम क्या बना रहे हैं, साझेदारों को वसूली खाता में डाल दिए और उसका पूंजी अंतिम भुगतान करेंगे, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है, रोकड़ खाता को करके लिखते हैं, फाइनल पेमेंट हो रहा है उस समय, है ना, अंतिम भुगतान कर रहे हैं। ये सब करने के बाद तो यहाँ पर हम रोकड़ खाता को करके अंतिम भुगतान करेंगे तो यहाँ पर तेईस हज़ार है और इधर जो है इस, इसमें तीन दो पाँच हज़ार चार सौ नब्बे, तो इस पाँच हज़ार चार सौ नब्बे को तेईस हज़ार में माइनस करेंगे तो सत्रह हज़ार पाँच सौ दस आ रहा है। इस सत्रह हज़ार पाँच सौ दस देखिए इधर का बैलेंस ज़्यादा है इसलिए इधर शेष आ रहा है, तो हम रोकड़ खाता को अंतिम भुगतान करके लिख देंगे जो है नंदा के कॉलम में लिख देंगे सत्रह हज़ार पाँच सौ दस रुपये, ठीक है, सत्रह हज़ार पाँच सौ दस रुपये लिख दिए, क्लियर। अब अब क्या होगा, ये सत्रह हज़ार पाँच सौ दस रुपये नंदा ले करके आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा इधर का बैलेंस ज़्यादा हो रहा है, इधर का बैलेंस कम है, यहाँ पर तो कुछ नहीं पचास हज़ार नौ सौ अस्सी, यहाँ पे इधर जो है कुछ नहीं यहाँ पे, तो यहाँ पर हम डायरेक्ट लिख देंगे इसी शेष को पचास हज़ार नौ सौ अस्सी, क्योंकि इधर भी बराबर करना रहता है तब तो पचास हज़ार नौ सौ अस्सी और यहाँ पर भी पचास हज़ार नौ सौ अस्सी होगा, ठीक है। उसके बाद हमारा यहाँ पे भी देखिए शिल्पा के में पैंतीस हज़ार है, जबकि इधर एक लाख सोलह हज़ार चार सौ सत्तर, तो एक लाख सोलह हज़ार चार सौ सत्तर में पैंतीस हज़ार को माइनस कर देंगे तो इक्यासी हज़ार चार सौ सत्तर आएगा, ठीक। इसको हम लिख देंगे रोकड़ खाता से करके, दोनों क्या हो जाएगा रोकड़ खाता से, इधर रोकड़ खाता को यहाँ पर आप नीचे हम लिख देंगे अंतिम भुगतान, क्या लिखेंगे अंतिम भुगतान। इस प्रकार से आपको जो है ये क्वेश्चन बनाना है। फिर उसके बाद हम रोकड़ खाता तैयार करेंगे। तो रोकड़ खाता में क्या होगा, तो रोकड़ खाता में क्या होता है कि हम जितने भी प्राप्ति है और जितना भुगतान है उसको दर्शाते हैं कि हमको कहाँ कहाँ से प्राप्त हुआ और कहाँ पर हमने भुगतान किया। तो सबसे पहले हम शेष लाया गया करेंगे दस हज़ार आठ सौ चालीस। ये कहाँ से आया, तो रोकड़ का प्रश्न में दिया रहता है चिट्ठा में, ये देखिए रोकड़ दिया कैश दस हज़ार आठ सौ चालीस, इसी को हमने यहाँ पे लिख दिया दस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। अब वसूली खाते से करके स्टॉक, देनदार, भूमि, इन तीनों को लिखे, इनका रेट इतना कितना हो गया एक लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ रुपये हो गया, ठीक है, गया। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि इतना तो हमको मिला है, क्योंकि वसूली खाते में डाले से वसूली खाते से हमको बेचे तो बेचे तो ये सब की राशि प्राप्त हुई एक लाख छत्तीस हज़ार रुपये, ठीक है। और हम हमारा जो है ये देखिए नंदा का जो बैलेंस था वो डेबिट बैलेंस था, तो ये ये जो है क्या है, ये नंदा इतना लेकर के आती है लेकिन उसको संचय कोष से और वसूली खाता से लाभ जो हुआ वो इन इन दोनों को लाभ जो हुआ उनको देना था नंदा को, तो नंदा लेकर आती तेईस हज़ार, तो लाभ इनको देना था पाँच हज़ार चार सौ नब्बे, तो लाभ जो उनके खाते में जो गया है उसको माइनस करके जो शेष राशि है उसको तो उनको देना पड़ेगा सत्रह हज़ार पाँच सौ दस। तो इसी सत्रह हज़ार पाँच सौ दस को हमने यहाँ पर क्या करेंगे, नंदा के पूंजी खाते से, क्योंकि नंदा ने जो है रोकड़ लेकर के आया सत्रह हज़ार पाँच सौ दस रुपये, ठीक है। इसको लिखेंगे इस प्रकार से, है ना, नंदा के पूंजी खाते से करके सत्रह हज़ार पाँच सौ दस रुपये लिखेंगे। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर देखिए इधर क्या है, जितने ब्याह है, वसूली ब्याह है बारह सौ, उसको लिख दिए। वसूली खाता को करके लेनदार का भुगतान किया उसको लिख दिए। शिल्पा के पूंजी खाता को, ये कहाँ से आया, तो शिल्पा के पूंजी खाता को करके यहाँ पर से देखिए इक्यासी हज़ार चार सौ सत्तर, ये पाँच पचास हज़ार नौ सौ अस्सी, और ये, ये, ये जो है समाकलन है तो उसको विकलन में, और ये जो विकलन में उसको समाकलन में लिख दिया रोकड़ खाते के। समझ में आया? ये नंदा पूंजी खाता से करके इधर आ गया, शिल्पा पूंजी खाता से करके इधर, अमीना पूंजी खाता से करके इधर, यहाँ पर से ये, ये जो है इधर आएगा विकलन में, और ये जो है समाकलन में, ये दोनों नंदा और शिल्पा दोनों का, ठीक है। तो दोनों को अलग अलग हमने लिख दिया। अब गणना समझ लीजिए, टोटल की स्टॉक कितना था, तो छप्पन हज़ार सात सौ साठ रुपये। शिल्पा ने लिया इकचालीस हज़ार छः सौ साठ, बचा स्टॉक कितना पंद्रह हज़ार एक सौ रुपये का, ठीक, इतना का बचा। लेकिन इतने के स्टॉक को मिला कितना, तो चौदह हज़ार मिला। तो हमको और कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, जो मिला है उसी को हमको लिख देना है। क्लियर? यहाँ पर जैसे यहाँ पे मिला करके लिखा ना चौदह हज़ार रुपये, तो हमने चौदह हज़ार रुपये यहाँ पे स्टॉक का लिख दिया, ठीक। आगे कोई कैलकुलेशन की ज़रूरत नहीं। फिर टोटल देनदार, टोटल देनदार था अठारह हज़ार छः सौ का। अठारह हज़ार छः सौ में दस हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये के बदले अठारह हज़ार छः सौ में दस हज़ार के बदले कितना मिला, आठ हज़ार रुपये मिला। लेकिन हमको तो मानना है अठारह हज़ार में दस हज़ार के बदले मिला, लेकिन दस हज़ार का हिसाब अठारह हज़ार में से चुकता हो गया, तो बचा कितना बैलेंस, आठ हज़ार छः सौ रुपये। अब इस आठ हज़ार छः सौ का जो है कितना मिला है, आठ हज़ार छः सौ का फिफ्टी परसेंट, तो आठ हज़ार तो हमको दस हज़ार के बदले मिला यहाँ पे, और इस आठ आठ हज़ार छः सौ का फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट आप आठ हज़ार छः सौ यहाँ पे हमने लिख दिया है, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो गया, आठ हज़ार और प्लस इस आठ हज़ार छः सौ फिफ्टी परसेंट मतलब आधा, तो चार हज़ार तीन सौ, मतलब टोटल कितना मिला, बारह हज़ार तीन सौ रुपये मिला। क्लियर हो गया। हाँ, ये हमने यहाँ पे फिफ्टी परसेंट करके निकाल के दिखाया है, ठीक। तो इस प्रकार से जो है ये प्रश्न जो है बनेगा। ये फिफ्टी परसेंट वाला फार्मूला कहाँ पर का था आपको याद होगा, यहाँ पर ये देखिए देनदार का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर कौन सा हो गया, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है क्वेश्चन नंबर बीस को हल करेंगे, क्योंकि वीडियो में बहुत कुछ चीज़ समझाना है, इस क्वेश्चन में बहुत कुछ चीज़ समझाना है, इसलिए वीडियो जो है बीस मिनट पच्चीस मिनट से ऊपर हो जा रहा है, है ना। तो आपको जो है लेकिन शांति से समझना है, हर चीज़ों को आपको जानना है, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है क्वेश्चन नंबर बीस को हल करके बताएंगे। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, समझ में आता है तो समझ में आता है करके लिखिए, तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि आप लोगों को कमेंट पढ़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है, आप लोग लिखते हैं तो।
तो इस प्रकार से आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें तो मैं और आप लोगों के लिए लगातार वीडियो बना करके लेके आते रहूँगा। धन्यवाद।